सभी साथियों को जय भीम। साथियों, ये वीडियो कुछ घटनाक्रम जो अभी हाल में आगरा में चल रहे हैं। आगरा में जो कल दयनीय, दर्दनाक, भयावह हत्याकांड जो हुआ है, जिसमें पंद्रह साल की एक बच्ची को सरेआम पेट्रोल छिड़क कर जिंदा जला दिया गया। संजली ने कल रात में दम तोड़ दिया। यहाँ पर पचहत्तर फीसदी से ज़्यादा वो गंभीर रूप से जली हुई थी और इस मामले को लेकर पुलिस ने अभी किसी को भी नामदर्ज नहीं किया है। अभी तक छत्तीस घंटे से ऊपर ये प्रकरण को हो चुके हैं और पुलिस को अभी तक इसमें कोई भी लीड अभी तक नहीं मिल पाई है। इस मामले को संज्ञान में आने के बाद मैंने सुबह एसएसपी से और एसपी क्राइम से बात करने का प्रयास किया था, लेकिन बात नहीं हो पाई थी। और उसके बाद जब मुझे लगा कि <clears throat> मामला पेचीदा होता जा रहा है और एसपी और एसएसपी से बात नहीं हो पा रही, तो उसके बाद मैंने डीजीपी उत्तर प्रदेश से बात की और वहाँ से बात के बारे में जब जानकारी मैंने प्राप्त की तो वहाँ से जानकारी में आया कि डीजीपी साहब के मामले में ये संज्ञा मामला जो है वो संज्ञान में है और उन्होंने मुझे बताया कि इस मामले को लेकर दो संभावित संदिग्धों को गिरफ्तार करके उनसे पूछताछ की गई है और उस पर जांच जारी है। कमेटियां, टीमें गठित कर दी गई हैं। डीआईजी रैंक का एक अधिकारी मामले की मॉनिटरिंग कर रहा है और साथ में एडिशनल एसपी अधिकारी की रैंक का अधिकारी इसमें जांच कर रहा है। साथ ही साथ डीजीपी का जो ऑफिस है वो भी इस मामले पर बराबर निगरानी रखा हुआ है। दोपहर तीन बजे हमारे पास एक और दर्दनाक खबर आती है कि संजली के भाई ने भी जहर खाकर आत्महत्या करने का प्रयास किया है और ये भी खबर आई कि तीन बजे आ, उसके भाई ने भी दम तोड़ दिया। तो साथियों, बहुत ही ज़्यादा स्थिति सही नहीं रही। मैंने पुलिस प्रशासन से ये कहा कि देखिए, इस मामले को लेकर समाज में बहुत ज़्यादा रोष है, बहुत ज़्यादा ट्रिवियल इशू है। इसको बिल्कुल भी अगर इस तरीके से जो आपके एसपी और एसएसपी हैं जनता के प्रतिनिधियों से अगर बात नहीं करेंगे, सामाजिक लोगों से बात नहीं करेंगे, ऐसे मामले में अड़ियल रवैया दिखाएंगे तो मैसेज सही नहीं जाता। हम लोग ही ऐसे लोग होते हैं जो, या समाज के ऐसे लोग जो जो प्रतिष्ठित लोग हैं जिनकी समाज सुनता है, अगर उनसे बात नहीं करोगे आप तो मामला वहाँ पर गंभीर होता जाता है। तो इसकी बात बाबत मैंने डीजीपी यूपी से शिकायत भी की उनसे कि आप एसपी और एसएसपी को दोनों को देखिए कि वो किस तरीके से कार्रवाई कर रहे हैं और किसी भी तरीके से जनता के बीच में जो संवाद है, पुलिस और जनता के बीच में जो संवाद है वो टूटना नहीं चाहिए। अभी जो मेरे को खबर आई है वो खबर ये है कि जो संजली का जो शव है उसको जलाने नहीं दे रहे हैं। परि, परिजन जो हैं, गांव वाले हैं, उन्होंने सबको रोक लिया है जलाने से। और ये मांग की जा रही है कि YOGI आदित्यनाथ जो जो कि उत्तर प्रदेश के सीएम हैं, वो खुद स्वयं वहाँ पर आएँ और साथ ही साथ एक करोड़ का जो कंपनसेशन है, जो कि पिछले केसेस में भी YOGI सरकार ने दिया है, तो वो कंपनसेशन भी उसको और परिवार में एक व्यक्ति को नौकरी वो भी ऐसी की ऐसी मिलनी चाहिए। तो मेरा इस लाइव आने का जो मकसद ये है कि आ, किसी भी रूप में हमारी जो बेटी है उसके साथ कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। आ, किसी और की बेटी होती है उसके साथ अगर सम्मान होता है तो हमारी बेटी के साथ भी बराबर रूप से सम्मान होना चाहिए। तो संजली के मामले में भी मैं YOGI आदित्यनाथ जी से यही दरख्वास्त करूंगा कि आपने एक तो आपके राज्य में उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था इतनी धत्ता हो चुकी है कि पुलिस प्रशासन आपके कब्जे में बस के बाहर हो गया है। आए दिन हमारी बहन बेटियों की आय इज्जत अस्मिता लूटी जा रही है और अब तो हत्यारों के हौसले इतने बुलंद हो गए हैं कि दिन दिन में सरेआम दो पेट दो बाइकर्स आते हैं, हेलमेट लगाते हैं और पेट्रोल छिड़कते हैं और एक बच्ची को आग के हवाले कर देते हैं। इतना दयनीय उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की स्थिति इतनी घटिया और ख़तरनाक हो चुकी है और उसके बावजूद भी उत्तर प्रदेश के सीएम को शर्म नहीं है। आज भी हम आपके सामने देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के जो विधायक हैं, तथाकथित विधायक हैं, वो आ, हनुमान की आ, जाति बताने के बाद सीएम ने जाति बताई या उनका धर्म बताने के लिए लगे हुए हैं। तो उनकी प्रायोरिटीज़ आप देखिए। तो मेरा दरख्वास्त यही है कि आपने जो आपसे अगर कानून व्यवस्था नहीं संभल रही है तो आप सीट खाली कर दीजिए, किसी काबिल व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाइए। आपकी पार्टी में और भी कोई काबिल व्यक्ति हो सकती है। अगर आपकी पार्टी से ही नहीं चल रही है तो प्लीज़ आप लोग इस्तीफा दीजिए, दूसरी पार्टी को जनता का सेवा करने का मौका दीजिए। त्रस्त आ गई है जनता दो साल के अंदर, इतने भयावह रेपों की संख्या ज़्यादा और हर दिन अभी उत्तर ये आगरा के अंदर ही पिछले दिनों में जिस दिन ये घटना हुई उस दिन ही ऐसी दो गंभीर विभत्स घटनाएं हुई हैं। तो आ, मेरा YOGI जी से अगर ये वीडियो उनके माध्यम से पहुंच रहा है, उनके किसी कोई प्रतिनिधि उनका देख रहा है, तो उन तक ये बात ज़रूर पहुंचाए कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था आप पे नहीं संभल रही है और संजली के मामले में आप किसी भी तरीके का भेदभाव उनके परिवार से नहीं करें। अगर वो दलित की बेटी है, इस देश की बेटी है, उसके साथ भी वही उसको इंसाफ मिलना चाहिए, उसके साथ भी जितना दूसरे प्रकरणों में हुआ है। आपने पिछले प्रकरणों में भी एक करोड़ रुपए की सहायता दी है और सरकारी नौकरी भी दी है परिवार को। तो ऐसे इन मामलों में, ऐसे मामलों में आ, मुझे लगता है कि आपको आ, संजली से भी भेदभाव नहीं करना चाहिए। मुझे जानकारी दी गई कि 10 लाख का कंपनसेशन घोषित किया गया है, ये नाकाफ़ी है परिवार के लिए। कंपनसेशन को बढ़ाकर एक करोड़ का किया जाना चाहिए। दूसरा, जितने भी सामाजिक संगठन आगरा के हैं उनसे अनुरोध है कि प्रशासन पे पूरी पूर्ण रूप से दबाव बनाए रखें। किसी भी रूप में जो एफआईआर है या जो केस की लॉजिंग हो रही है उसमें किसी भी तरीके से धारा को कमज़ोर ना पड़ने दें, पुलिस प्रशासन पर दबाव बनाए रखें ताकि त्वरित कार्रवाई हो सकती है। क्योंकि अगर इन मामलों में अगर स्टार्टिंग में कार्रवाई नहीं होती है तो बाद में मामला पिछड़ जाता है और बाद में इसको ढिलमोल करके इस मामले को दबा दिया जाता है। तो ये सब बातें हैं। दूसरी बात ये कह रहा हूँ कि आ, मेरे लायक जो भी आप लोग को मदद की आवश्यकता हो, आ, मैं वहाँ पर निरंतर वहाँ के साथियों के साथ संपर्क में हूँ और मामला वहाँ अभी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा टेंस बना हुआ है। तो हम लोग नहीं चाहते कि टेंस मामले को और किसी तरफ से दूसरी तरफ रुख मोड़ा जाए। अभी भी घटना की बहुत ज़्यादा इनपुट्स और बहुत ज़्यादा जानकारियाँ हमारे पास नहीं आ पाई हैं, तो इसलिए हम लोगों ने अभी आंदोलन कॉल नहीं दिया है। लेकिन मैं ये वहाँ की लोकल टीम से संपर्क में हूँ, वहाँ लोकल साथियों से और अलग अलग सामाजिक संगठनों से संपर्क में हैं हम लोग। अगर ऐसा लगता है, बिल्कुल लगता है कि आ, कोई भी आंदोलन की कोई रूपरेखा अगर वहाँ से निकल के आती है लोकल के लेवल से, तो हम उस आंदोलन को सपोर्ट करेंगे। मैं पर्सनल रूप से मैं भी वहाँ पर पहुँचूँगा। साथ ही साथ मैंने डीजीपी साहब को बोला गया है कि इस मामले में बिल्कुल भी ढिलमुल रवैया नहीं अपनाएं, समाज में बहुत आक्रोश फैला हुआ है, इसको बिल्कुल भी आ, हल्के से ना लिया जाए। और अगर किसी भी तरीके का सामंजस्य और संवाद पुलिस में और जनता के बीच में टूटता है और इससे एक बड़ा आंदोलन निकल के सामने आता है, तो उसके लिए पुलिस और प्रशासन ही अपने आप में जिम्मेदार होगा। तो साथियों, और जो भी आप लोगों के माध्यम से भी जो भी मुझे साथी देख रहे हैं आगरा के इस प्रकरण में, अगर आपके पास कोई भी आपके पास कोई इनपुट आता है, कोई जानकारी आती है, तो प्लीज़ आप लोग भी मुझे इस बारे में जल्दी से जल्दी, शीघ्र से शीघ्र अवगत कराएं। साथियों, किसी भी रूप में किसी भी रूप में इस तरह के अन्याय और अत्याचार को बैठकर बर्दाश्त नहीं करना है। आ, आ, आगरा को दलितों की राजधानी बोला जाता है और दलितों के साथ में अगर इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी हो रही है तो वहाँ के तमाम जो राजनीतिक संगठन है, तमाम जो सामाजिक संगठन है, उनसे भी मेरा करबद्ध निवेदन है कि इस मामले में संजली के परिवारजनों को इंसाफ दिलाया जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा उनके परिवार में मातम का माहौल है कि पहले तो एक बेटी खोई और उसके कुछ चंद घंटों बाद एक बेटे को भी उनको होना पड़ा है। तो साथियों, आप लोगों से अनुरोध है कि इस मामले को बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने दें। इस मामले को लेकर उत्तर प्रदेश के प्रशासन पे, आगरा के पुलिस प्रशासन पे पूर्ण रूप से दबाव बनाए रखें और मामले की सही रिपोर्टिंग, और देखिए बिल्कुल भी अफवाहें भी अफवाहों से भी दूर रहें। आगरा के लोगों से मेरा अनुरोध है कि किसी भी तरह की अफवाह से दूर रहें, अफवाह में नहीं पड़े। अफवाह में फैलने से आप समझते हैं कि सामंजस्य और शांति व्यवस्था भंग होती है, वो नहीं सुधरती। तो इसलिए जो भी आंदोलन की रूपरेखा बनाए तो फैक्ट्स पे आधारित हो, और जो भी आंदोलन की रूपरेखा बनती है हम लोग उसके लिए निरंतर संपर्क में हैं। कुछ भी अगर रूपरेखा बनती है आंदोलन की तो हम उसमें <clears throat> पूर्ण रूप से उसमें आपके साथ में आगरा आएंगे और संजली को जब तक संजली का इंसाफ नहीं हो जाता, जब तक संजली को इंसाफ नहीं मिल जाता, कृपया आप लोगों से अनुरोध है कि इस मामले को ठंडा नहीं पड़ने दें। किसी भी रूप में इसको आया गया वाला मामला नहीं बनने दें कि आज आज मैटर है, दो दिन तीन दिन ये मीडिया में चलेगा, उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा, ये भी ना होने दें। प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है कि संजली के हत्यारों को जब तक हम लोग फांसी नहीं दिलवा देते तब तक इस मामले में एक आवाज़ अपनी बुलंद करके रखें। दूसरा मेरा मीडिया के बंधुओं से निवेदन है कि प्लीज़ आप लोग जाति के जाति को देखकर जाति को देखकर बेटी बेटी में भेद ना करें। जितना दूसरे भाइयों की दूसरी जातियों की बहनें बेटी हमारे लिए महत्वपूर्ण है, उन, उनके साथ जो अन्याय अत्याचार जिस तरीके से आप लोग उठाते हैं, आवाज़ बुलंद करते हैं, उस तरीके से संजली के लिए भी आप लोग आवाज़ बुलंद करेंगे, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। हालांकि उसकी इस मामले को इस मामले को लेकर पूरे उत्तर प्रदेश में और दिल्ली तक में काफ़ी ज़्यादा हलचल मची हुई है, आ, लेकिन अभी भी अभी भी जो हत्या के जो आरोपी हैं उनका उनका गिरफ्तार होना तो दूर, अभी तक उनके बारे में कुछ सुराग भी नहीं मिल पाया है पुलिस को। तो इस मामले में भी जल्द से जल्द टाइम बाउंड इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और जल्द से जल्द क्या कहते हैं पुलिस को कार्रवाई करनी चाहिए। तो साथियों, कोई भी अगर आगरा का मेरा साथी देख रहा है तो अगर कोई भी अगर आपके पास कोई नया इनपुट आता है, अपडेट आता है, तो आप प्लीज़ हम लोग के साथ शेयर कर सकते हैं। आ, हम लोग आपके साथ में हैं इस दुखी घड़ी में, परिवार के साथ में, मैं इस दुखी घड़ी में उनके साथ में हूँ। तो साथ ही अनुरोध है आपका कि इस वीडियो को आप शेयर करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुँच जाए। और मैं भी पुलिस प्रशासन के वहाँ पर लगातार टच में हूँ। शुक्रिया साथियों, आप आपका जुड़ने के लिए। जय भीम, जय भारत।
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह National Dastak के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।